हेलो फ्रेंड्स वेलकम दो फ्यूचर एकेडमी वी आहिए फॉय बेटर फ्यूचर लेट्स लाइट स्टार्ट दे वीडियो सो आज के इस वीडियो में हम स्टंडर्ट टैन हिंदी सब्जेक्ट में हम बात करने वाले प्रिलिम परिक्षा का जो पेपर है वह है मार्च ट्व सब्सक्राइब कर देना ताकि जब भी हम लाइव सेशन ले या फिर ऑफलाइन वीडियो डाले आपको तुरुन नॉटिविकेशन मिल जाएगी ठीक है नंबर वन है लड़कों का बूडो से स्वाबाविक डैश होता है क्या होता है प्रेम लगा विद्वेश आकरशन तो करेक्ट 2 तुम्हारे लिए प्रेश्न अधिकार का है उनके लिए डैश का है तो द्वेधना चयतना का सबूरी के लिए होता है क्यों सब्सक्राइब प्रेश्न अधिकार का है एंजिनियर पत के लिए टेलको कंपने का विज्ञापन था नेक्स्ट है डिक्त स्थानों के पूर्ति कीजिए ये भी है तीन मांक्स का प्रेश्णा है ये वाला भी तीन मांक्स का ही था ठीक है सेवा समीति का आरम कहा हुआ था राम प्रसाद बिस्मिल में आता है यह वाला वाक्य कि सेवा समीति का आरम शाह जहापूर में हुआ था मालती और नंदन का नौकर कौन था बिंदू था या रामू था तो बिंदू मालती और नंदन का नौकर था है पंडिस शादी राम को dependency कितने रुप compassionate दें हाँ आंसर भी तुहां पर एह आंसर भी गलत हैं एक So रुप थो पंडिस शादी राम को आल्बं के पांसर रुप Pandemie मिलत हैं यहां पर दोनों आंसर गलत है पर और आपकी एग्जा में असा नहीं होगा, यह तो स्कूल का है, तो थोड़ा सा हो सकता है, ऐसा टाइपिंग में, नेक्स्ट है, नेक्स्ट वाला हम आगे की सेशन में देखेंगे, नेक्स्ट पेज पे, तो चलिए, नेक्स्ट पेज पे जाते हैं, मनुष्य अंदर से कब तक अमीर था, यहां पे आपको दिया गया है, जो क्या बोलते हैं, उसको, ऑप्शन में से आपको डूंड कर लिखना है, मनुष्य अंदर से कब तक अमीर था, तो यहां पे कौन सा अंसर आएगा, विज्ञा की खोज नहीं हुई थी तब तक, अप्शन भी है, यहां पे, टीवी की खोज नहीं हुई थी तब तक, और सी है, पैसो की खोज नहीं हुई थी, तब तक, तो जब तक पैसो की खोज नहीं हुई थी, तब तक मनुष्य अमीर था, ऐसा कह सकता है, अंदर से अमीर था, सुधा कुलकर्णी ने अपनी पढ़ाई किस क्षेत्र में की थी तो यहाँ पर आंसर आता है कॉम्पूटर विग्ज्ञा के क्षेत्र में रामपरसाद बिस्मिल को उनकी माने क्या आदेश दिया था देवानी का आदेश करना किसी की प्राण हानी नहीं नहीं चाहिए ऐसा आदेश दिया था निम्दलेखित प्रेश्णों की एक इक वक्यम उत्तर दीजे यहाँ पर दो मांक्स मिलेंगे अगर आप इसको सही-सही करते हो तो कोड़ा फेकने की जगह पर नंदन और मालती को क्या दिखा तो यहाँ पर नंदन और मालती को कुछ काजू और किश्मिश के काजू और किश्मिश जमिन पर गिरे हुए दिखाई देते हैं उस जगह पर पड़े हुए दिखाई देते हैं बुडे काकी के बतीजे का नाम क् नेस्ट है निमनलिकित प्रश्णों के दो-тीन वक्गे में उत्तर दीजिए तो ए भी 2 मार्थ सा प्रश्ण है। कि उनका मार्ग कटिन अवश्य पर चलना जरूरी है। यानि महिलाओं का जब गर से बाहर निकल करने मोका काम θαसा my one उनके जीवन में कठने आई है बहुत आती है गर की responsibility होती है बच्चे होते है समाज इक जिम्मेदार होती है सो यह सब चीजयों कि होने के बावजूद हमें बाहर निकलना है और हमारा मार्ख कठे अवश है सुधा मूर्ति यहां है दंतुल कौन था वर महलिका के गर कैसे पहुचा तो यहां पर लिख सकते हो कि दंतुल जो था राजपुरुष था और मलीका के घर पर कैसे पहुंचता है तो वह पूरी स्टोरी लिखना है आपको कि उसने एक हिरन का शिकार किया था फिर उस हिरन को कल्दाजी मलीका के घर तक पहुंचते हैं तो दंतुल है उस अपने शिकार को डूंढ रहा होता है वह अनुसराइं करते कल दा मलीक के घर तक पहुंचता है और जो होता है वह सब चीज़ेंगा बहां है डालनी है नमगर थाटीन है लाला सदनन्सिरहा ने रखल रखी सखत चीज क्या थी तो वह आपको पता है कि वह अल्बम था और और उस टूरी आप पने तरीके से वहां पे तुम्हारे लिए प्रश्न अधिकार का है उनके लिए समवेदना का यह वाला भी वीडियो अविलेबल है आप देख सकते हो ठीक है फिर हम बात करेंगे तब तक आप लोग सेक्शन एक उसको देखिए समझ यह और लान कीजिए वरा सेक्शन वी में उसके तरुण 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 दुण कि ताकि आप लोग उसको देखकर पड़ सको आई हपको विडियो पसंद आया होगा विडियो पसंद आए प्लीस प्रेश्ट लाइक बुलना thank you so much one second take care all of you